कि नमस्कार में गुप्तेश्वर पैंडे डीजीपी विहाद करोना खतम नहीं हुआ अनलॉक टू का मतलब यह नहीं कि करोना खतम हुआ रात में दस बजे के बाद सुबा पांच बजे तक अभी भी करफू है जान बचाना है पूरी दुनिया तबाह हो गई अमेरिका ढगया इंग्लेंड ढगया जर्मनी इटली चाइना बड़े बड़े देश भस्त हो गए हिंदुस्तान एक सो तीस करोड की आबादी वाला देश बारव कोड़ा केले वियार में रोज बढ़ता जा रहा है परसुत पोने तीन सो लोग हो गए पोजेटिव जान बचाने का एक ही त जगा के रखें गमची से मुणा को ढख तीन ही जगा है जहां से करोना गुषता है दोनों ना का छेद और मुख तीन को हमेशा धक कर रखेंगे करोना से पीडित होने की संभावना बहुत कम है और भीड में तो बिल्कुल नहीं साधी ब्याह में देख रहे हैं लोग भीड में तो जाना ही नहीं है और बड़े दुख की बात है इसी कारण देखें इद की नमाज घर में हुई सारी मस्जिदें बंद हो गएं सारे मंदिर बंद हो गएं खोला गया था लेकिन ये बाबा धाम का कामरियां वाला जल हम लोग नहीं चड़ा पाएंगे जला भीड होती है और करोना जिस तरह से फैल रहा है लाखों आदमी की जान खत्रे में पड़ सकती है इसलिए हाथ जोड़ करके निविदन करता हूं घर में भगवान सीव की आराथ ना करें अर्चना करें वो तो ओधरदानी है आपके मन के भाव को समझते हैं कामरिया जल नही चड़ाना है सारे मंदिर जहां जलाब से खोता है बंद रहेंगे और घरदय से सद्धा से भगवान सीव का स्मरन करें उनसे प्राहतना करें कि करोना का संकट दूर हो घर में रहें सुरक्षित रहें भीड में न जाएं और हमेशा मुह ठक करके रहें मास्क जरूरी है नवस्यक मूमिन्ट भी नहीं करना है यह मिल बात को आप ध्यान में रखेंगे आप सब मेरा बहुत बहुत प्राइब